इंदोर में नगय निगम ने 125 खतानाफ मकानों में से 25 देशे अती खतानाफ मकान चिन्नित किये है जिनें बारिश से पेले टोनने की कारवाई की जा रही है हालनकि लाग रांग खुलने की बास से निगम अब तक पुल 10 मकानों पर ही कारवाई कर पाया है लेकिन अब निगम ने अगले 12 दिनों में बचे हुए मकानों को तोडने की कारवाई तैकी है इंदोर में निगम ने कुल 125 खतानाफ मकानों की सूची बारिश से पेले तियार की थी लेकिन कोरोना की वज़े से लगे लोकडाउन के चलते नीगम इन मकानों पर कारवाई नहीं कर पाया अब लोकडाउन खुल चुका है उन नीगम कारवाई कर रहा है तो सबसे पहले 25 अति खतनाक मकानों को जमी दोच करने की कारवाई की जा रही है इस कड़ी में आज नीगम की अमले ने चावनी छेतरी की उसागज इलाके में एक अति खतनाक मकान को जमी दोच किया इस तोरान छेतरी जन प्रतिनीदी ने नीगम की कारवाई पर सवाल खड़ा करती हुए इसका विरोध भी किया आरप को सीरे से खारिच करती हुए नीगम अधिकारी ने कारवाई को नियम पूर्वक बताते हुए कहा कि नीगम का अमला किसी भी दवा प्रभाव के चलते कारवाई नहीं रूखेगा नीगम ने जो आती हतंनाख मकानों को चेनिक किया है उनमें लगव 25 मकान है उसमें से 9 मकान हम लोग तोड़ चुके हैं और इस ड्राइब लगातार चल रही है नगर निगम इसमें लगातार करवाई कर रहा है दूसरा जो जिश्व है वो नगर निगम की फैनेंशल तो टाक्स के रविन्यू है जो नगर निगम को आने हैं जैसे वो ट्रैक पर आते जाएंगे वैसे यह समझन होंगे समारांदी होते जाएंगे जैसे एक लॉट हम लोगों ने अभी किया है बहुत जारे काम रिजियूम भी हुए हैं तो मुझे अमीर है कि बरसात के बाद काम काम करने में तो बरसात के बाद यह सब्सक्राइब का मुझने पुल के लोड़ेंगे